So hello and welcome back to my channel. आज हम लोग के पास ये r15m जिसका डिलीवरी वीडियो आपने लास्ट देखा था, तो एक क्विक वॉक अराउंड दे देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बाइक चला के दिखाऊंगा और मैं बताऊंगा कि how was the ride review. Ignore that person. तो बाइक काफ़ी सही है, स्मूथ चल रही है। अभी मैं बाकी बात ज़्यादा चीज़ इसमें बताऊंगा नहीं, ज़्यादा चीज़ मैं अभी बाइक चलाते हुए बात करूँगा। By the way this bike has quick shifter and dual channel ABS, 155cc का इंजन है, R15 है। आप R15 के बारे में और क्या ही बताऊँ, one of the most known bike in India. तो इसमें ज़्यादा पेपर वर्क का चीज़ बता के कोई फ़ायदा नहीं है। Look at this console, on कैसे होता है ये, काफ़ी सेक्सी है। और also Ducati type start button दिया हुआ है, किल स्विच भी इसी में, स्टार्ट बटन भी इसी में, और हज़ार्ड लाइट भी इधर है। This is the hazard light. And अभी ये है स्ट्रीट मोड पे। तो ये इन्फो का जो बटन है इसको प्रेस करते रहने के बाद, बाइक स्टार्ट रहने के बाद ये आया ट्रैक मोड पे। बाय the way अभी ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ही है बाइक में, ये आ गया ट्रैक मोड पे। तो पता नहीं परफॉर्मेंस में अंतर आता है या नहीं आता है, क्या होता है वो भी पता नहीं है। अभी स्ट्रीट मोड पे वापस आ गए हैं एंड अब बाइक चलाते हुए बात करते हैं। चलो बढ़ो, बढ़ रहे हैं हम भी, उसमें बैठो। स्टार्ट बटन काफ़ी सेक्सी लगा। एंड ये है क्विक शिफ्टर, ये है क्विक शिफ्टर का कमाल, क्लचलेस शिफ्ट काफ़ी अच्छा है। और बाय the way अभी हम लोग dhurva dam के पास हैं, रिंग रोड चढ़ते हैं आगे से, उसके बाद आपको अच्छा से दिखाएंगे कि क्या कर सकती है ये bike. By the way smooth काफ़ी ज़्यादा है, खैर 150 सीसी का इंजन है, उससे कुछ ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं। बाइक स्मूथ है, सही है। एंड लुक्स वाइज तो खैर इसमें मैं कमेंट करके कुछ, मेरे कमेंट से कुछ होना नहीं है, क्योंकि सबकी अपनी अपनी पसंद होती है। मुझे तो इसका लुक काफ़ी अच्छा लगा, वर्जन 3 से काफ़ी बेटर लगा मुझे। आज तक वर्जन 3 का डिज़ाइन पसंद नहीं आया, बट इसका लुक काफ़ी। ऑल्सो मैंने जब हम लोगों ने डिलीवरी ली थी तो मैंने इस पर भी बैठा था और वर्जन 3 पे भी बैठा था तुरंत, मतलब मैं उस पर बैठा फिर इसमें बैठा, तो दोनों में डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। मतलब सीटिंग पोस्चर में ये उससे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, वर्जन 3 से वर्जन 4 बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है।
ऑल्सो इसका जो RPM वाला जो लाइट है, red line वाला, वो भी यहाँ पे काफ़ी सुंदर दिखता है, वो आपको आगे दिखाऊंगा मैं, red line अगर हो जाए तो, because मैंने अभी तक 50-60 के ऊपर इसको ले नहीं गया है। और जैसा कि चंदन बोल रहा है कि इंजन लॉक्ड है, चंदन ने बोला है कि इंजन लॉक्ड है, तो वो तो आगे पता चलेगा। बाय the way मैंने इतनी देर तक पहली बार कोई R15 को चलाया है, मतलब मैंने वर्जन 3 एक बार चलाया था और वो भी बहुत थोड़ा सा। This is the first time कि मैंने R15 को इतनी देर चलाया हो। This is the first time मैंने कोई यामाहा की बाइक को इतना देर चलाया हो। तो so far so good, ride quality ठीक है। हाँ, थोड़ा सा अंडर पावर्ड फील तो हो रहा है, but after all it's a 150cc bike. और अभी इंजन लॉक भी है, जैसा चंदन लोग बोल रहा है कि अभी इंजन लॉक किया हुआ है, वो फर्स्ट सर्विस के बाद खुलेगा, पता नहीं, वो तो अब रिंग रोड पर मैं ही पता करूँगा <laughs> क्योंकि वो लोग दोनों जो लेके आए हैं दोनों थोड़ा सा प्रेम से चलने वाला आदमी लोग है। तो अब let's go on track mode. अब हम लोग हैं ट्रैक मोड पे। ट्रैक मोड पे पता नहीं, यहाँ तो डिफरेंस पता नहीं चल रहा है। अभी स्ट्रीट पे चलते हैं, रिंग रोड चढ़ने के बाद we'll go on track mode और उसके बाद होगा बवाल। ऑल्सो इसका हॉर्न जो है वो ऐसा फील होता है ना जैसे आपके मुंह पे ही हॉर्न मारा हुआ हो, है ना, बिल्कुल लग रहा है कि जैसे हॉर्न मेरे ही पास आ रहा है आवाज़ उसका। तो ये चीज़ है एक डीमेरिट। बाकी तो so far so good, bike बहुत अच्छा चल रही है, नो कंप्लेंट्स। एंड ऑल्सो अभी तो रात का पता नहीं चल पाएगा इसमें लाइट का थ्रो वगैरह कैसा है क्या है, बट इसमें ये रहा हज़ार्ड लाइट। हज़ार्ड लाइट जला के चलने में अलग ही मज़ा है, पता नहीं क्यों। तो अभी रिंग रोड चढ़ते हैं, उसके बाद इसको ज़ीरो से उठाएंगे। मैं पता नहीं क्यों क्लच दबा रहा हूँ, मुझे आदत है भाई। तो अभी रिंग रोड चढ़ेंगे, उसके बाद इस बाइक का पोटेंशियल को देखेंगे कि क्या है क्या नहीं है।
तो यहाँ पर रुका जाए आगे में, जहाँ पर से मैं उठा सकूँ बाइक को सही से। बाय the way 150cc में ट्रैक्शन कंट्रोल ये सोचा नहीं था। तो अब हम लोग चलते हैं, let's start. Track mode on, अब है बाइक ट्रैक मोड पे और अब बढ़ा जाए। मैंने पता नहीं क्यों क्लच दबाया। गुड, अच्छा भागी, I won't complain, काफ़ी अच्छा भागी। red line भी काफ़ी अच्छा सुंदर दिखता है ये RPM meter. Track mode पे पता नहीं कुछ एग्जैक्ट पता नहीं चला, उसमें हमको लगता है कुछ सेटिंग्स वगैरह होगा लैप का और कितना फास्टेस्ट गई थी, टाइम है वो बाय the way speed का नहीं, वो टाइम का है। तो लैप में वही सब होगा मुझे लगता है, परफॉर्मेंस में डिफरेंस नहीं है बहुत ज़्यादा। एक बारी स्ट्रीट मोड पे भी ले जाने के बाद भगा के देखते हैं 0 to 100, तो पता चल जाएगा। ऑल्सो इस बार प्रॉपर उठाएंगे और देखेंगे कि कितना भाग रही है। बस को आगे जाने देते हैं, अभी थोड़ा सा ज़्यादा टेस्ट भी हो जाएगा इसका। और ब्रेक भी चेक हो गया, ब्रेक भी काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, तगड़े ब्रेक्स भाई, तगड़े ब्रेक्स, नो कंप्लेंट्स। ब्रेक से बहुत ज़्यादा, मतलब यूजुअली होता क्या है कि इतनी झुकी हुई बाइक कोई पहली बार चलाता है ना तो उसको ब्रेक मारने में कॉन्फिडेंस नहीं आता है, because bike नीचे है ना, बंदे को लगता है कि मैं आगे चला जाऊंगा, तो कॉन्फिडेंस नहीं आता उतना। लेकिन इसमें वो चीज़ नहीं है, इसमें काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ रहा है और बहुत सही चल रही है बाइक। मतलब मैं यूजुअली इतनी एग्रेसिव पोस्चर वाली बाइक चलाता नहीं हूँ, और मैं जब चलाता हूँ तो मुझे उस बाइक को समझने में और हैंडल करने में टाइम लगता है, बट इसमें ये चीज़ नहीं हुआ। काफ़ी अच्छा है, गुड पैकेज। तो अब तो कंप्यूटर में देखने के बाद ही पता चलेगा कि 0 to 100 कितने से कितने टाइम में हुई है। Let's see. 131 गई बाइक, उसके ऊपर बिल्कुल नहीं जा रही है। एंड क्या बाइक बनाई है भाई, तगड़ी बाइक है। कंट्रोल भी काफ़ी आसान है, क्विक शिफ्टर बवाल काम करता है और मज़ा आ गया। बाइक कंफर्टेबल भी ठीक ठाक है, मतलब being a Royal Enfield rider मुझे बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ बाइक से। बाय the way इसका जो ये है, ये ब्लू कलर का सर्कल जो भी है और इसका जो गोल्डन स्पोक्स है ये काफ़ी सुंदर लगा मुझे। और ये जो इसका क्लिप ऑन है ये बिल्कुल r1 type के डिज़ाइन का दिया हुआ है। एंड आगे से तो भाई पूरी r7 लगती है, मतलब एक नज़र में बंदा पहचान ना पाए। मैंने Instagram पे रील्स भी देखे ना, तो अचानक से सामने मतलब रील पे R15 है या r7 है पता नहीं चल पाता है। तो वो चीज़ है, काफ़ी सुंदर है। This is the best colour जिसमें ये बाइक अवेलेबल है। बाइक बिल्कुल नई है, काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है इसमें, जो कि मुझे अभी पता नहीं है कैसे क्या होता है, बट एवरेज मुझे पता है। अभी 3 किलोमीटर पर लीटर, मतलब 3 लीटर में 100 किलोमीटर चल जाएगी ये बाइक, ये ऐसा दिखा रहा है एवरेज। एंड ट्रिप ऑप्शंस काफ़ी ज़्यादा है, जैसा आपको दिख रहा होगा ट्रिप F तक है ऑप्शन, और सही है। So let's end the video here, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care and subscribe the channel. चंदन लोग भी आ गया, बाय।